दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Post Office की जो NSC और जो है FD स्कीम में कौन सी स्कीम आपके लिए जो है बेटर रहेगी, यानी किस स्कीम में जो है आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। दोनों ही स्कीम दोस्तों जो है पाँच पाँच साल के लिए होती है, यानी FD भी पाँच साल के लिए होती है और जो NSC यानी नेशनल सेविंग्स सर्टिफिकेट होता है वो भी स्कीम पाँच साल के लिए। तो मैं इसमें आपको कंप्लीट जो है कंपेरिजन करके दिखाऊंगा कि मैं किस स्कीम में जो है पैसे को इन्वेस्ट करूं ताकि मेरे को जो है उतने टाइम पीरियड में जो है ज़्यादा रिटर्न मिल सके। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो में पूरा प्रोसीजर बताया हुआ है कि और आप भी जो है इन्वेस्ट करके और ज़्यादा रिटर्न पाएँ। तो दोस्तों देखो, मैंने दोनों के बीच में जो कंपैरिजन किया है, Post Office की एक जो है इंटरेस्ट कैलकुलेट करने की ऐप आती है, उसके द्वारा मैंने दोनों स्कीम का जो है कैलकुलेट किया है, वही मैं आपके सामने बताऊंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं NSC यानी नेशनल सेविंग्स सर्टिफिकेट स्कीम की। तो इसमें हमने दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए है। इसका जो है मैच्योरिटी पीरियड होता है वो पाँच साल के लिए होता है और इसमें जो इंटरेस्ट रेट होती है वो सेवन परसेंट के हिसाब से होती है। तो जैसे हमने दो लाख रुपये इसमें इन्वेस्ट किया और जो है सेवन पॉइंट इस हिसाब से यानी सेवन के हिसाब से हमारे को जो है इंटरेस्ट बनेगा वो बनेगा पाँच साल में अस्सी हज़ार पाँच सौ दस रुपये, यानी टोटल हमारी जो मैच्योरिटी अमाउंट बन जाएगा दो लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ और जो है दस रुपये बन जाएंगे। इसके बाद में वही पैसे अगर आप टीडी में इन्वेस्ट कर रहे हो या एमआईएस में इन्वेस्ट कर रहे हो तो वो भी आप नीचे देख सकते हो कि कितना बनेगा। इसके बाद में दोस्तों NSC में हमारे को किस फाइनेंशियल ईयर में, यानी आज के दिन अगर मैं पैसे इन्वेस्ट करता हूं तो किस फाइनेंशियल ईयर में मेरे को कितने कितने रुपए बनेंगे वो भी आप टेबल देख सकते हो, बाईस तेईस, तेईस चौबीस, यानी वो भी आप टेबल देख सकते हो। दूसरा दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीडी या एफडी, चाहे टीडी बोलो चाहे एफडी बोलो एक ही चीज़ होती है। इसके बाद में इसमें भी हमने दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए और इसमें भी जो है सेवन के हिसाब से आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, परंतु इसमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो ईयरली मिलेगा, यानी सालाना आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो सालाना आप देख सकते हो कि दो लाख रुपए को मेरे को जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है वो मिल रहा है चौदह हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये, यानी पाँच साल में मेरे को जो है इकहत्तर हज़ार आठ सौ और फिफ्टी नाइन रुपीज़ जो है बनेगा। यानी मैच्योरिटी की अगर मैं टोटल बात करूं तो टोटल मेरे को दो लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ फिफ्टी नाइन रुपीज़ जो है मिल गए। अभी दोस्तों मैं एक बात बता दूं कि अगर आपने टीडी या एफडी में इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो ईयरली जो आपको जो मिल रहा है उसके उसको आप जो है आरडी में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो अगर आपने आरडी में कन्वर्ट कर दिया उन पैसों को तो आपको फाइव पॉइंट एट का जो है आरडी का भी रिटर्न जो है मिल सकता है। अगर आप आरडी में रिटर्न जो है, अगर आप आरडी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो आपको फिर जो है NSC स्कीम में अगर इसको कंपैरिजन करके देखा जाए तो आपको NSC स्कीम में ज़्यादा फायदा हो रहा है। अगर आप जो है आरडी में कन्वर्ट कर देते हो, जैसे सालाना आपने जो है चौदह हज़ार तीन सौ इकहत्तर रुपये मिल रहे हैं, इसको आप आरडी में कन्वर्ट कर देते हो तो आरडी में कन्वर्ट करने पर आपको जो है एफडी में ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो दोस्तों ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो। फिर भी किसी प्रकार की कोई क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, मैं आपकी जितनी हो सके पूरी हेल्प करूंगा। Thank you.